विरोध नहीं होगा। कोयरी कुर्मी से लेकर अति पिछड़ा से लेकर धानुक से लेकर यादव से लेकर मुसलमान से लेकर सवर्ण से लेकर कोई विरोध इसका नहीं कर पाएगा। जिनके बदौलत BJP आज सत्ता में है, वो जब कह रहे हैं कि चिराग बिहार का भविष्य है, मोदी जी ने कहा था, narendra modi ने, कि बिहार का भविष्य है चिराग। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि chirag paswan बिहार के अगले हेमंत बिस्वा शर्मा हो सकते हैं। इसमें narendra modi ने chirag paswan को अपने बेटे के जैसा तक कह के संबोधित किया था। BJP के खिलाफ एंटी BJP एंटी NDA एक पूरा जो एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट तैयार कर देना, ये तेजस्वी यादव ने कर दिखाया 2024 में। किसी का आप नाम रखिए, आप सम्राट चौधरी कहिए, ये नित्यानंद राय का नाम रखिए, आप विजय सिन्हा कहिए, किसी का नाम आप रख लीजिए, कोई उस कद का नेता नहीं है जिस कद के नेता तेजस्वी यादव बिहार में बने हुए हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top और मैं हूं आपके साथ करुणा तिवारी। लोकसभा का चुनाव समाप्त हो चुका है, अब 4 जून को इसका परिणाम आने वाला है। देखिए, एक बहुत बड़ा सवाल है कि अगर एनडीए की सरकार बनती है, यानी जो एग्जिट पोल के अनुसार दिखाया जा रहा है, तो बिहार में chirag paswan को क्या पद मिलेगा या केंद्र में उनको क्या पद मिलेगा, इस विषय पर बातचीत करेंगे। हमारे सहयोगी हमारे साथ उदीप्त आर्यन। उदीप्त, क्या लग रहा है कि परिणाम आने के बाद जिस तरीके से एग्जिट पोल में दिखाया जा रहा है कि chirag paswan बिहार में उनकी पांच की पांचों सीटें जीत रही है, तो क्या जो हनुमान बनते फिरते हैं मोदी जी उन पे अपना विश्वास जताएंगे?
देखिए, चिराग की भूमिका को लेकर BJP कुछ ना कुछ तो प्लान जरूर कर रही होगी। पांच सीटों उनको पा, पांच सीट उनको दिया गया, चाहे हाजीपुर हो, समस्तीपुर हो, वैशाली हो, खगड़िया हो, ऐसी सीटें उनको दी गई। अब एग्जिट पोल भी कह रहा है कि अगर पांच ना भी सही तो चार तो वो पक्के तौर पर जीतेंगे। एक वैशाली का सीट हो सकता है फंस जाएगा, या खगड़िया का सीट हो सकता है कि राजेश वर्मा वहां से हारे, ये भी हो सकता है कि दोनों सीट हार जाएं, तीन ही सीट जीत पाए चिराग। लेकिन चिराग की भूमिका बिहार में क्या होगी, इस पर चर्चा बड़ा जोर शोर से चल रहा है। देखिए, एक्स एक्सिस जो एग्जिट पोल हुआ उसके यशवंत देशमुख का कल मैं इंटरव्यू देख रहा था, इंडिया टुडे ग्रुप चैनल पर आकर वो इंटरव्यू दे रहे थे, जिसमें उन्होंने यहाँ तक कह दिया, और काफ़ी सीनियर और बड़ा तजुर्बा वाले व्यक्ति हैं राजनीतिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि chirag paswan बिहार के अगले हेमंत बिस्वा शर्मा हो सकते हैं। मतलब जिस तरीके से असम में एक कांग्रेस का नेता हेमंत बिस्वा शर्मा जो BJP में आया और सीधा CM बना, उस भूमिका में चिराग दिख रहे हैं बिहार BJP के नज़र से। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि चिराग के बारे में कितना बड़ा परसेप्शन बना हुआ है केंद्र में, दिल्ली में। अब सवाल उठता है कि इस चुनाव परिणाम के बाद केंद्रीय मंत्री बनेंगे chirag paswan. जब करीब तैंतीस सालों तक उनके पिता स्वर्गीय रामविलास पासवान केंद्र में मंत्री रहे, सरकार किसी की भी रही, चाहे देवगौड़ा की रही, चाहे मनमोहन सिंह की रही, चाहे अटल बिहारी वाजपेयी की रही, चाहे बीपी सिंह की रही, सरकार किसी का रहा, मंत्री जरूर रामविलास पासवान बनते रहे। क्या उसी भूमिका में चिराग पासवान इस बार दिखेंगे? पिछले बार उनके चाचा पशुपति कुमार पारस जो है वो मंत्री बने हुए थे, अब तो वो राजनीति में है नहीं, मतलब राजनीतिक पटल पे है नहीं कहीं, तो क्या चिराग केंद्र में मंत्री बनेंगे? लेकिन मेरा जो अपना अजम्पशन है वो भी यही कहता है कि बीजेपी चिराग को सिर्फ केंद्र में मंत्री बनाने पर स्थिर नहीं रखेगी। कारण समझिए, पिछले 35 सालों से बिहार में कोई दलित बिहार का नेतृत्व नहीं किया है। रामविलास पासवान का मैंने बार बार उदाहरण दिया कि वो केंद्र में रहे, बिहार को रिप्रेजेंट करने का तौर पर एक, एक, एक मंत्री के तौर पर, एक मुख्यमंत्री के तौर पर एक दलित का रामसुंदर दास अंतिम दलितों के CM हुए थे बिहार में, मतलब उस, उस समाज से आने वाले थे रामसुंदर दास। उसके बाद वो एरा ही खत्म हो गया। अब चिराग को लेकर क्यों तमाम वरिष्ठ पत्रकार और यशवंत देशमुख जैसे लोग भी कह रहे हैं कि चिराग जो है वो बिहार में अगले हेमंत बिस्वा शर्मा हो सकते हैं, इसका कारण समझिए। बिहार बीजेपी कैडर में अगर पूछा जाए कि हमको आप एक नेता का नाम बता दीजिए जो तेजस्वी से टक्कर ले पाए। देखिए तेजस्वी यादव को मैं बड़ा नेता मान रहा हूं आज के संदर्भ में, चाहे 2020 का विधानसभा चुनाव हो या 2024 का लोकसभा चुनाव हो, हार जीत के इतर तेजस्वी यादव ने खुद को साबित किया है ग्राउंड पर। 200 सभा करना और इतना धुआंधार माहौल बना देना बीजेपी के खिलाफ, एंटी BJP एंटी एनडीए एक पूरा जो एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट तैयार कर देना, ये तेजस्वी यादव ने कर दिखाया 2024 में। तो उस स्तर का और उस कैडर का नेता बिहार में बीजेपी के पास नहीं है। किसी का आप नाम रखिए, आप सम्राट चौधरी कहिए, ये नित्यानंद राय का नाम रखिए, आप विजय सिन्हा कहिए, किसी का नाम आप रख लीजिए, कोई उस कद का नेता नहीं है जिस कद के नेता तेजस्वी यादव बिहार में बने हुए हैं। तेजस्वी को अगर टक्कर देना है, मैं पछाड़ने की बात नहीं, टक्कर देने की बात कर रहा हूं, तो वो सिर्फ और सिर्फ कोई युवा नेता ही दे सकता है, और वैसा नेता जिसका हर जगह एक्सेप्टेंस हो, वो नेता चिराग पासवान है। बीजेपी के नज़र में भी चिराग पासवान है। इसलिए इस पे चर्चा बड़ी जोर शोर से चल रही है कि बीजेपी क्या करेगा चिराग पासवान का। देखिए हाजीपुर का सभा याद कीजिए, जिसमें narendra modi ने chirag paswan को अपने बेटे के जैसा तक कह के संबोधित किया था कि मैं तुम तड़ांग कर रहा हूं चिराग को क्योंकि मैंने उसे बेटे की नज़र से देखा है। ये वाक्य प्रधानमंत्री का था और ये बड़ा वाक्य है राजनीतिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो। इसका मतलब है, साथ ही साथ ये भी मोदी जी ने कहा था, narendra modi ने, कि बिहार का भविष्य है चिराग। ये बहुत सांकेतिक मैसेज है। देखिए बीजेपी कोई बात हवा में इसी तरह नहीं उठता है, और खासकर जब राजनीतिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो, जब खुद देश के प्रधानमंत्री जिनके बदौलत बीजेपी आज सत्ता में है, वो जब कह रहे हैं कि चिराग बिहार का भविष्य है, चिराग बिहार का नेतृत्व कर सकता है, इसका साफ मतलब है कि केंद्र में सीमित नहीं करना है चिराग पासवान को, बीजेपी को बिहार में उनको प्रेजेंटेशन देना है, रिप्रेजेंटेशन देना है।
अब सवाल उठता है कि क्या लोजपा रामविलास पार्टी के तहत होगा? तो इस पर हमने पूर्व में भी एक वीडियो किया है। कभी भी अगर chirag paswan बिहार में मुख्यमंत्री बनेंगे BJP की तरफ से, तो वो BJP के सदस्य बनने के बाद ही, BJP का झंडा उठाने के बाद ही चिराग जो है मतलब अपनी पार्टी का वो मर्जेंस मर्ज कराएंगे, विलय कराएंगे भाजपा में। होता है, अभी ज-, ज-, जन अधिकार पार्टी का विलय कांग्रेस में हो गया, रालोसपा का जदयू में हो गया था, बहुत बार हुआ है। उसी तरीके से लोजपा रामविलास का विलय जो है ना वो भाजपा में होगा और उसके बाद BJP चिराग को ये रोल दे सकती है। क्योंकि देखिए चिराग ऐसे समाज से आते हैं जिस समाज का रिप्रेजेंटेशन पिछले साढ़े तीन चार दशक से बिहार में नहीं मिला है। इसके अलावा हर जाति में उनका एक्सेप्टेंस है, उनका विरोध तेजस्वी नहीं कर पाएंगे बड़े स्तर पर। अगर भूमिहार राजपूत को खड़ा कर दिया जाए तो बड़ा विरोध हो सकता है, लेकिन एक अनुसूचित जाति के नेता को, देखिए मैं इस, इस शब्द को यूज कर रहा हूं, विरोध नहीं होगा। कोयरी कुर्मी से लेकर अति पिछड़ा से लेकर धानुक से लेकर यादव से लेकर मुसलमान से लेकर सवर्ण से लेकर कोई विरोध इसका नहीं कर पाएगा। ये भी एक रणनीति है जिसके तहत BJP सोच रही है। प्लस 19% बिहार में अनुसूचित जाति जनजाति का वोट है, दलितों का वोट है, वो एक तरफा BJP की तरफ मोल्ड कर जाएगा, वो एक तरफा BJP की तरफ मोल्ड कर जाएगा, जिसके विरोध में कोई भी सवर्ण खड़ा नहीं होगा, कोई अति पिछड़ा खड़ा नहीं होगा, कोई पिछड़ा खड़ा नहीं होगा। ये इस, इस रणनीति पर BJP सोच रही है। इसीलिए ये कहना अभी बहुत जल्दी हो जाएगा तो शक्ति हो जाएगा कि chirag paswan जो है वो केंद्र में मंत्री बनने जा रहे हैं। मुझे नहीं लगता है कि BJP इतना हड़बड़ा कर कोई फैसला लेगी, क्योंकि देखिए नीतीश कुमार अभी दिल्ली में हैं, खबर आ रहा है कि नीतीश कुमार जो है इस्तीफा दे सकते हैं, केंद्र में मंत्री बन सकते हैं, ये खबर चल रहा है ना, नेशनल मीडिया पे चल रहा है ये खबर। तो आप बताइए कि अगर ऐसा होता है, नीतीश अगर इस्तीफा देते हैं, बिहार त्याग देते हैं, बिहार छोड़ देते हैं बिहार की गद्दी, तो वैसी स्थिति में करुणा BJP किसको CM बनाएगा? कौन चेहरा हो सकता है BJP का? तो कोई चेहरा मुझे नहीं दिख रहा है। अब हो सकता है कोई चेहरा नागपुर से आ जाए, बाहर से आ जाए, तो वो बात अलग है, लेकिन बिहार के राजनीतिक पटल पर ऐसा कोई फेस नहीं है BJP के पास जो CM के लिए प्रोजेक्ट किया जा सके और जिसे मुख्यमंत्री के तौर पर देखा जा सके।
बनाया जाए।
इसलिए chirag paswan की चर्चा बड़ी जोर शोर से है। और देखिए चिराग के पिता भी लंबा राजनीति किए, करीब पाँच दशक का उनका राजनीति था, और मुझे भी लगता है कि चिराग अभी कम से कम अगले तीन दशक तक अगर ईश्वर उनका स्वास्थ्य अच्छा रखा, सब कुछ सही रहा, तो वो राजनीति करेंगे। वो लंबा रेस के घोड़ा है, ये बात मैं शुरू से तीन साल से बोल रहा हूँ, और देखिएगा ये आज नहीं तो कल ये होगा। और चिराग का भी एक अपना सपना है कि पिता नहीं बन पाए तो क्या, 2005 में मौका मिला था, लेकिन chirag paswan के पास, रामविलास पासवान के पास उनतीस विधायक थे, लेकिन रामविलास पासवान ने ही शर्त रख दिया कि किसी मुसलमान को CM बनाओ। समय निकल गया, फिर उप-, फिर बाद में चुनाव हुआ उसी साल 2005 के अक्टूबर में, और फिर उसके बाद रामविलास पासवान को वो मौका कभी नहीं मिला, लेकिन चिराग को वो मौका इस बार मिल सकता है। चर्चा इसकी हो रही है।
तो देखिए इस रिजल्ट आने के बाद chirag paswan को बिहार में कौन सा पद मिलेगा या फिर केंद्र में कौन सा ऐसा भूमिका वो निभा रहे हैं। तो ऐसे ही और तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहे The Bihar Top.